ऊपर कह दिया कि किसी तरह का इंड्यूसमेंट, थ्रेट, प्रॉमिस सब नहीं चलेगा, और तुरंत पलटी मार के यू टर्न ले लिए और कहते क्या है कि कोई भी पुलिस ऑफिसर को किसी तरीके से रोका नहीं जाएगा। अगर जो पर्सन है, जिस पर्सन को बयान देना है, अगर अपनी मर्जी से ऑन his free will अगर वो अपना स्टेटमेंट, अपना बयान दे रहा है तो उसमें कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। देखिए यहां पर ये वाला पार्ट है, <clears throat> सेक्शन है 163 और यहां पर भी bnss में देखेंगे तो ये हमारा रहा 182 सब सेक्शन 2, यहां पर है ये वाला, no inducement to be offered, no police officer और अदर पर्सन शैल प्रिवेंट यहाँ पर on his free will. Okay, तो सेम कहानी है, इसलिए ज्यादा कुछ परेशानी वाली बात नहीं है। Okay, now provided that nothing in this subsection shall affect, okay just leave it. जब 183, 183 किस चीज को डील करेगा, यहाँ पर 164 जो मजिस्ट्रेट के सामने जो बयान दर्ज कराते हैं उसी की बात कर रहा है, तो यहाँ पर 183 this is the recording of confession and statement. Okay done. तो हमने अभी तक क्या कर लिया, हमने अभी तक कौन सा तीर मार लिया, तीर क्या क्या मार लिया वो समझ लीजिए। जो काम की बात है, जो, जो जरूरी पोर्शन हमने दिमाग में रखना है उसकी बात करें। हमारा जरूरी पोर्शन क्या दिमाग में रखना है कि हमें, हमने पुलिस को, हमें कॉमन मैन है, हमने पुलिस को जाके इंफॉर्मेशन दी, कॉग्निजेबल ऑफेंस की सूचना दी, वो उसने लिख लिया, मान लेते हैं बड़े अच्छे से उसने भी ले लिया अंडर सेक्शन 173 ऑफ द bnss। अब इंफॉर्मेशन लेने के बाद, नहीं ले तो वो अलग कहानी है, मान लेते हैं कि ले लिया। इंफॉर्मेशन लेने के बाद पुलिस जो है इन्वेस्टिगेशन करेगी। अब मुझे ये डाउट था कि भाई पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी तो कौन सी पुलिस करेगी, तो उसका डाउट क्लियर हुआ कि इन्वेस्टिगेशन करने का पावर सिर्फ किसके पास है, officer in charge of a police station के पास है। एसपी के पावर से डीवाईएसपी, एसपी के ऑर्डर से डीवाईएसपी के पास है, या मजिस्ट्रेट के आदेश से फिर पुलिस वाला है जो कि जाके इन्वेस्टिगेशन करेगा। तो ये लोग अब इन्वेस्टिगेशन करेंगे, तो पुलिस को पावर इन्वेस्टिगेट करने का। अब इन्वेस्टिगेशन करने का पावर है तो इन्वेस्टिगेशन करेंगे कै-, तो करेंगे कैसे, तो इन्वेस्टिगेशन कैसे करेंगे, तो उसका भी इन्होंने प्रोसीजर बताया अंडर सेक्शन 176। बहुत सिंपल कहा कि इन्वेस्टिगेशन शुरू करने के पहले अपने बॉस का नाम लेना पड़ता है। बोलते हैं ना कोई शुभ काम करने के पहले भगवान के यहाँ जाकर के मत्था टेकना चाहिए। तो ये शुभ काम करने जा रहा है पुलिस वाला कि इंसाफ दिलाएगा, किसी को जस्टिस दिलाएगा, तो इसके भगवान कौन है, मजिस्ट्रेट साहब। तो सबसे पहले मजिस्ट्रेट साहब को जाके सूचना दे देता है कि हाँ हमारे मोहल्ले में ऐसा ऐसा हुआ, हमारे थाने के अंदर ऐसा ऐसा हुआ है, और वो सूचना देने के बाद वो चला जाता है, या किसी पर्सन को जो उसका सबॉर्डिनेट है पुलिस ऑफिसर, उसको भेज सकता है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। इन्वेस्टिगेशन में अरेस्ट इंक्लूड है, अगर जरूरत पड़ी, जरूरत पड़ी तो ऑफेंडर को अरेस्ट कर सकता है। So this is what about कि कैसे करेगा इन्वेस्टिगेशन, यहां तक भी ठीक है।
यहाँ भी ठीक है, वो इन्वेस्टिगेशन कर लिया, अगर जरूरत पड़ी तो इन्वेस्टिगेशन कहता है कि नहीं भी करेंगे, ठीक है। अब इन्वेस्टिगेशन में क्या करता है, वो तो हो गया कि हमने सूचना दे दी मजिस्ट्रेट साहब को, डन। मजिस्ट्रेट साहब को इंफॉर्मेशन दे दिया, डन। उसके बाद चलेगा घटनास्थल पर, ये भी डन। तो जब हम घटनास्थल पर पहुंच गया, एक पुलिस वाला पहुंच गया, तो वो किससे पूछेगा? क्योंकि पुलिस वालों की आंखों के सामने तो घटना घटी नहीं है। तो जो पीड़ित है उससे पूछेगा, जो विक्टिम है उससे पूछेगा, जो इंजर्ड है उससे पूछेगा, जो वहां पर प्रत्यक्षदर्शी होंगे उससे पूछेगा, जो विटनेस है उससे पूछेगा। तो ये इतना तो पूछेगा नहीं, सीधा कहेगा जिसने जिसने देखा है बताओ, जल्दी जल्दी नाम पता बताओ, सबको आ जाना थाने पर। यहाँ तो ऑप्शन भी दे दिया कि थाने पर आ सकता है, अगर आने की मर्जी हो तो आ भी सकता है भाई, सीधी सी बात। सो रिटर्न में आदेश देगा, रिटर्न में ऑर्डर पास कर देगा कि हाँ ठीक है तुम आ जाना। That is what it simply says. हम पुलिस की पार्ट को ले रहे हैं, पुलिस की बात को ले रहे हैं, मजिस्ट्रेट साहब को भी साइड कर दिया थोड़ी देर के लिए। Now this is under section 179, लिखित में दे देगा, अगर मर्जी हुई तो सब कोई चल के आ जाएंगे। यहाँ पर छूट है कुछ लोगों को नहीं आने की, लेकिन आ सकता है वो भी फिर भी। अब उसके बाद अगर वो आ गया थाने में बैठ करके अपना स्टेटमेंट दर्ज करवा रहा है, तो पुलिस वाला अगर चाहे तो वो रिटर्न में ले सकता है, उसको रिड्यूस कर सकता है। अब यहाँ पर रिटर्न में जिसको रिड्यूस कर दिया वो स्टेटमेंट की हम बात करने लगे तो हम क्या हो गए, डाइवर्ट हो गए, थोड़ा कोर्ट की तरफ चले गए। हम तो वापस कहाँ जाएंगे इन्वेस्टिगेशन में। तो अब क्या करेगा वो इन्वेस्टिगेशन में क्या करेगा, अब सारे के ऐसे ऐसे करते करते पूरे गवाहों के बयान दर्ज कर लेगा। दिस इज ऑल अबाउट गवाहों के बयान दर्ज करेगा। लेकिन यहाँ पर उनको एक डायरेक्शन दे दी गई bnss की तरफ से कि जितने भी गवाहों के विटनेसेस के आप बयान दर्ज करेंगे, किसी भी गवाह को आप इंड्यूस नहीं करेंगे, प्रॉमिस नहीं करेंगे, थ्रेटनिंग नहीं करेंगे, किसी तरह से डराएंगे धमकाएंगे नहीं। कोई भी पर्सन अगर अपनी मर्जी से स्वेच्छा से देता है, कबूल कबूल करता है, कन्फेस करता है, देन इट इज ओके. नहीं करता है तो आपको डराना धमकाना मारना पीटना नहीं है। ये यहां तक की बात तो ओके ओके है। ये पुलिस की ही कहानी है। अब इसमें जानते हैं ये 183 घुस जाता है बीच में, यानी जो हमारा 164 था वो आ जाता है। तो अगर इसको लेंगे तो फिर क्या होगा, फिर हम कोर्ट में चले जाएंगे, पुलिस से हटके कोर्ट में। लेकिन अभी इसको हमें डिस्कस करना पड़ेगा, ठीक है, वो भी डिस्कस करेंगे। इसके बाद <clears throat> एक और चीज देखिए, ये वाला पार्ट पहले इसको कुछ मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, उसके बाद वहां से लेंगे। यहाँ देखिए medical examination of victim of rape, ये जज साहब नहीं करवाएंगे, ये पुलिस ऑफिसर ही करेगा, ठीक है। इसके अलावा सर्च बाय पुलिस ऑफिसर, ये है काम की चीज, यानी रेप के केस में medical examination of the victim of rape, इसके अलावा सर्च करेगा, ये इन्वेस्टिगेशन का पार्ट हो गया। इसके अलावा यहाँ पर आइए, ये सर्च वारंट की जरूरत पड़ सकती है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, ये भी इन्वेस्टिगेशन का पार्ट हो गया। इसके अलावा ये भी इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है। कब की बात हो रही है, ये तब हो रहा है कि भाई किसी को अरेस्ट कर लिया और वो उससे नहीं पूछताछ हुआ, तो भी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए हमें उसको चाहिए क्या प्रोसीजर फॉलो करना है, वो भी यहाँ पर पार्ट कंप्लीट कर लिया इन्होंने।
उसके अलावा report of investigation by subordinate police officer, इसका मतलब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो चुकी है, यहाँ पर आपकी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो चुकी है, यहाँ पर लिखा भी है when any subordinate officer has made any investigation under this chapter he shall report the result of such investigation. तो रिजल्ट का मतलब कंप्लीट हो गया, परीक्षा पूरी होगी तभी तो रिजल्ट होगा। So result of such investigation to the officer in charge. तो यहीं पर आकर के वास्तव में अगर कहा जाए ना, तो यहीं पर आकर के हमारा जो पुलिस का इन्वेस्टिगेशन की कहानी है वास्तव में अगर कहा जाए इन रियलिटी खत्म हो जाती है। बीच में जो कुछ सेक्शन है वो डाइवर्ट करते हैं, let me tell you frankly. तो जब आपको इस चीज को कंसीडर करना है तो थोड़ा आप इसको अगर कनेक्ट करते चलेंगे तो इन सेक्शंस नंबर्स को थोड़ा साइड करेंगे और जो जरूरत के नंबर्स हैं उसको कनेक्ट करेंगे। मैं इसीलिए पहले आराम से बता रहा हूं, आगे सुनिए।